यहों पर समझने वाली बात यह है है. कि कोसा नोट नोट किसके साहँ लगेग in क्यों लगे गा कैसे लगेगा अगी सारा कुछ क्याइर कर दूगा यह टो यह इदो च्रोड आ कि अपर च्छेंज कर सकते हो । यहां पर इमेज भी एंसले कर सक्तो आपको प्रिव्यू ले सकते हैं, आपको प्रिज्ट करना है, Ctrl, Shift और Left Click, जैसे अब Left Click करेंगे, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे, यहाँ पर देख पाएंगे, यहाँ पर आपको पहला को जासा देख रहाँ, अगर आपको नीचे वाले में Shift करना है, Ctrl, Shift, तो वारा क्लिक करेंगे, नीचे वाले में Shift करेंगे, इस case में अगर आप Ctrl, T करोगा, तो सिर्फ खाली आपको Mapping, और basically Texture Coordinate लगाएगा, बट इसी के साथ, अगर आपको ऐसा नोड लेते हो, जिसमें आपका पहला नोड बेसिकली, जिसमें आपका पहला नोड आपका Color का होगा, तो वहाँ पे बेसिकली 110 परसंद आपको मैं बोल रहा हूँ, कि वह Image Texture लगाएगा, बिकास Blender को नहीं पता होता, कि वहाँ आप एहाँ पे Image आइड करोगे, या फिर नहीं करोगे, अब हम बात करते हैं कि यह जो टेक्शर कॉडिनेट है और जो मैपिंग नोड है, यह बेसिकली है क्या चीज, ठीक है, काफी लोग बस बोलते हैं कि यह टेक्शर कॉडिनेट लगा दिया, मैपिंग लगा दिया, आखे इनका यूज क्या है, यह options हमारे किस काम आते हैं, चलिए इन सब options के बारे मैं यहां तक आपका पूरा-पूरा बात करूँगा, तो, Hello Everyone, कैसे हैं, आप सभी लोग पहीं, आप दीपक और आपसे विका स्वागत है, Blender Basic to Advanced Quartz में, तो, इस लेसन में बात करने वाले हैं, कि आप अपना कैसे पहला प्रोजेक्ट रेडी कर सकते हैं, वो जिस टाइब कर यहां पर आप देखेंगे, हमने आप यहां पर मार्वल क्रियेट किया है, आप यह देख सकते हैं, यह टोटली प्रोसीजियल तरीका है, मार्वल क्रियेट करने का, यहां पर आप जो चेकर देख रहे हैं, यह भी हमने बेसिकली यह प्रोसीजियल तरीके से ही बनाए हैं, आई नो यह टेक्शर से भी अची हो जाते हैं, यह प्रोसीजियल तरीके से यह चीज़े काफी सुन्दर और कॉफी ज्यादा अट्रैक्टिव होती हैं, अगर आप इसको मेश बनाते तो आपको इसमें ज्यादा मेश करें पर अभी अगर आप देखेंगे, जैसे भी बनाएगा, प्लीज मुझे इंस्टागराम पर टैग करने ना भूले बनाने के बाद, तो चलिए शुरू करते हैं, तो यहाँ पर बेसिकली मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर जो हमारा यह जो माटीरियल है, जैसकि मैं आपको लाग दिसमें बदा आदा, मैं यहाँ से इसमें से मटीरियल हटा देता हूँ, और इसमें से भी हटा देता हूँ, ठीक है, ताकि हमें मॉडल दुबारा से क्रियेट ना करना पड़े, अब यहाँ पर बेसिकली मैं सबसे बहुते मैं प्लेन को सिलक करूँगा, और यहाँ पर आप देख सकते, या तो आप यहाँ से new material क्रिएट कर सकते, या फिल आप यहाँ से कर सकते, अब to you जहाँ से भी आप करना चाहे, तो मैं यहाँ पर new पर क्लिक करूँगे, यहाँ आप देखेंगे हमारा new material आचुक है principle bsdf, अब basically procedure texture में होता क्या है कि आपको एक चीज का ध्यान देना है procedure texture मनलब कि जो shader editor है वो अपने आप में बहुत बड़ी huge library है ठीक है आपको उसको basically याद करना थोड़ा मुस्किल हो सकता है शुरुआती days में पर ऐसा नहीं कि आप ध्याद नहीं कर पाएंगे शुरुआती days में आपके लिए थोड़ा याद करना मुस्किल हो सकता है तो आपको क्या करना है basically अगर आपको नहीं पता कि वो textures कहाँ पर मिलता है तो आपको मुझा सिंपल सी tricks बताने वाला हूँ यहाँ पर कि कैसे आप यहाँ पर जान पाएंगे अगर इन कैटेग्री को थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो आपको इस सारी कैटेग्री बहुत अच्छे सा समझ में आ जाएंगी जैसा कि यहाँ पर आप देखेंगे input इंपुट मतनब होता है कि जो चीजे हमारी basically किसी output वाले object में लगती है वो हमारे input की category में यहाँ पर आ जाती है इसके साथ साथ जो output है यहाँ पर आप देख सकते हैं सिर्फ दो भी output है एक हमारा material output है एक हमारा AOV output है material output आप यहाँ पर यहाँ पर अलड़ी by default लगा हुआ देखते हैं और AOV output हम आगे आपको बताएंगे कैसे का आप गरता है फिर हमारा आता है colors colors जैसे कि आपको पता है उसमें brightness, contrast, gamma, hue, saturation वगरा होता है converter so converter basically क्या होता है जिसमें हम दो notes के बीच में एक ऐसा converter लगाते हैं जिसमें हम उस note की property दूसरे note में convert कर लेते हैं या फिर मैं आपको बोलूँ कि उसके हम properties को हमापर transform कर देते हैं इसका साधाना सा example है color ram जो की as a converter हमारा होता है और उसके बाद यहाँ पर आते है shaders जैसे कि आपको पता है आप shaders यहाँ से भी देख सकते हो और मैंने आपको पहले भी बताया था बिसले lesson में कि अब यहाँ पर भी आप देखेंगे मैं अच्छे से आपको समझाते हैं आप shaders यहाँ से भी add कर सकते हो यह same ही category दोनों जो को आपको मिल जाएंगी इसी के साथ साथ यहाँ पर आप आप आएंगे textures, textures मतलब कि यहाँ पर हमारे पास से कि कैसे आप basically इन सब चीजों को समझ सकते हो कैसे हमारा UV काम करता है कैसे हमारा mapping note काम करता है वो सारा कुछ आपको आपको आपके की वीडियो में जरूर मिलेगा अभी आप यहाँ पर समझे कि आपको जो categories है इनको confused नहीं होना इनसे आपको परिशान नहीं होना कि आपको कैसे समझ माएंगी अगर आप मेरी सारी वीडियो को एक एक करके फालो करके देखोगे तो आपको shaderator इतना easy लगेगा कि आपको यह तो बहुत ही आसान है तो उसी तरीके से आप में सारी वीडियो भी आप लोगों के लिएट कर रहा हूं तो अगर आप वेक्टर्स पर जाते हो तो यहाँ पर आपको चीजे मिलते हैं जिसमें हम displacement वगेर है या पर किसी चीज में exaggeration वगेर है या फिर किसी चीज में हम उसकी values को change करना transform करना वो सब चीज यहाँ पर हमको मिल जाती है script अभी इसके अंदर कुछ होगी नहीं script हम खुछ से create कर सकते हैं यह भी हमारे इस वाले chapter में या फिर कह सकते हो कि इस वाले course में नहीं edit है हम एक python का अलग से पुरा लेके आगो जो महीं पढ़ा होगा मुझे python अच्छ से आता है तो मैं आपको python भी अच्छ सिखाऊंगे कैसे आप python की मदद से addons वगर भी create कर सकते है last हमारा आता है basically groups यहाँ पर basically आप groups बना सकते हैं and last but not least वह हमारा layout and basically reroute, reroute और layout क्या होता है आपने कई बार ऐसा देखा होगा कि आपको इसा एक frame दिखता है उसमें आपका नाम दिखा रहता है कि हाँ इसी इसीज का node है और वो सब आपको सब एक सारे node एक node में लगे होए होते है तो वो basically layout बगरा होती है ठीक है अपने website पे सारे lessons डाल लगे है आप पीछे वाले lessons बीजाके camera वाले lessons देख सकते है वहाँ पे आच्छे सापको camera वागेज़ा set करना और camera के सारे detailing में आपको सब बता रहा है ठीक है तो मैंने zero press किया यहाँ पे हम camera view में आ चुके है उसके बाद मैंने अपने इसको select करा monkey को and monkey को select करने की बाद sorry हम यहाँ पे basically checker बना रहे है तो हम नीचे plane को select करेंगे and यहाँ पे जैसी मैंने आपको बोला था कि जैसी आप shift यह प्रेस करते हैं यहाँ पे basically आप add कर सकते हैं चीजों को तो देखो अब यहाँ पे अगर आपको चीजों का नाम पता है तो ठीक है अगर आपको चीजों का नाम नहीं पता तो आप यहाँ पे थोड़ा अंदाजा भी लगा सकते हो कैसी जैसे कि मालो हमेंच यह चेकर तो चेकर क्या है एक तरीक का texture सी तो है और जैसी आप यहाँ पे बेसिक लिए आएंगे तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा चेकर टेक्शर का यह पुरा प्रॉपर्टी पैनल है आप बोल सकते हो कि एक नोड यहाँ पे आपको मिल जाएगा पहले वाला जो color देख लोगाई यह हमारा है image का ठीक है अब आप बोलोगी image का कैसे बदा चलना है देखो आप हमेशा ध्यान लखना कि जहां पे भी आपका yellow dot होगा ठीक है पहले चीज जो yellow है वो yellow के साथी जाएगा 90% cases में yellow आपका yellow के साथी जुड़ेगा always आपको बता रहा हूँ ठीक है और gray आपका हमेशा gray के साथी जुड़ेगा यह आपको हमेशा ध्यान लखना है ठीक है बट अब यहां पे मैं आपको बोल ला हूँ कि जहां पर भी आपको पीला dot मिल जाए वो हमेशा आपका image का होगा तो आप बोलोगी यह कैसे possible है देखो आप यहां देख सकते कि अहाँ पर भी यहां पर देखो ढ लोगा सकते हैं मतलब कि यहां पर हम कोई image लगा सकते हैं अगर इमेश लेखो घो तो यहां डिलगा तो यहां पर अगर वहां पर इंभ शुंद आपको इवल के तो हम SchoagD देख रहे हैं तो यहां पे क्या image हमको देख रही है तो always हमेशा धिहान रखना कि यहां पर जब भी आपको पीला node मिले किसी भी texture में किसी भी node में तो समझ देना कि उसमें image तो हमेशा ही लगेगी वह input आपका image हमेशा accept करेगा जैसे मैं कुछ और आपको दिखा देता हूं जैसे मालोग colors में आते हैं जैके brightness and contrast में तो यहां आप देख सकते हो color है और यहां पर देखो यह पीला dot भी है मतलब कि यहां पर आप color भी change कर सकते हो इसका और आप इसका basically यहां पर image भी यहां से connect कर सकते हो image भी आपकी यहां पर दिखेगे इसी के साथ साथ अगर आप यहां पर दिहान से देखेंगे कि yellow हमेशा yellow के साथ ही connect होगा आप इसको यहां connect कर लेजे कभी कोई wrong नहीं होगा कभी कोई समस्था नहीं आईगी क्यों कि basically यह इसी के लिए काम करता है always हमेशा आपको colors का ध्यान रखना है जब भी yellow color है 90% में yellow color ही लगेगा ठीक है अगर हम यहां पर आते हैं इस वाले section पर अगर आप ध्यान से देखेंगे इस यहां पर आपको multiple colors देख लिए जो आपको यहां पर देख रहे होगा नहीं ओको यहां पर दिख रहे हैं इन colors पर इन colors पर गटाता है आपको कुला से नोड बैसिकल यह इस yellow dot को input कर सकतें तोrator से वही note दिखाएगा जो आपके yellow dot direct पर input कर सकता है सेम यहांपर अगर मैं Gray डॉट्टे आता हूं, a metallic पे तो यहां पे हम इतने नोट दिखा एगा जितने नोट यहांपर basically वो accept कर सकता है ठीके, अशिवन इतने नोट दिखाएगा, तो इससे भी आप अंदाजा लगा सकती हूं कि हां ये कौन से नोट कितने चीजों को accept करते हैं एक मैं Ctrl Z करता हूँ यहां पर आप देख सकते हैं यह वाला तो यहां पर भी आपको वही चीज़े दिखाएगा जो यहां पर accept कर सकता है जैसे कि अगर आप बेस में जाएंगे ठीक है और Green Color बेसिकली क्या है यहां पर आप देखेंगे Green Color को Always क्या माना जाता है Right माना जाता है Right मतलब होता है कि Basically Green Color होता है यह हमेज़ा हमारे Textures होते हैं Textures in the sense मतलब कि इनको आप अपने हिसाफ से Modify कर सकते हो और यह सारे के Green Color के Dots होते हैं Basically अपने यह वाले Dot में क्या Dot है इसे हम कहते है Normal यह भी हम कह सकते है इसको Blue Dot Blue Dot हमेज़ा Basically Deformation वाली चीज़ों को यहां पर दरसाता है अगर मैं यहां पर आप देख सकते हो यही वेक्टर रहा ठीक है अगर मैं यहां पर Shift ए प्रेस करता हूँ अगर मैं Bump लेकर हो तो Bump के देखो Input में और Output में भी देखो Basically यहां पर वो Green Color ही है Sorry Blue Color ही है ठीक है तो देखो अगर मैं इसके साथ Connect करूँगा तो यह Basically क्या है Perfectly काम करेगा आप अगर confused होग यह Colors कैसे काम करते हैं तो यह Colors ऐसे ही काम करते हैं आपको इधान रखना है कि कौन सा Color किसी को represent करता है यहां पर तो basically यहां पर आप देख सकते हैं जो यह वाले Color होते हैं जिसको हम Dark Blue कैलो या और Sky Blue कैलो जो भी Color है यह इसको यह Basically हमारा कैसे काम करता है जहां पर हमारे Deformation वाली चीजे होती है Displacement होती है Bump हो गया, Normals हो गया और अगर आपको मैं यहां पर एक चीज दिखा हूँ आप यहां पर देख सकते हैं हमारे जो Normal Map होता है उसका Color भी देखो कुछ ऐसा ही होता है जैसे हमारे उस Node का Color है ठीक है ना तो basically यह जो हमारी चीज है वाली तब किसको represent करता है जो हमारे equation based चलती है यहां फिर हम कह सकते हैं कि जिनमें थोड़ा सा अगर मैं आपको एक idea दूँ कि जिसमें gloss वगरा हो सकता है या जिनमें हम properties को add कर सकते हैं जिनमें हम basically roughness, IOR ऐसी fixed values आफिर कह सकते हैं कि procedure values डाल सकते हैं आपको basically यहां पर सबसे main concept है जैसे यहां पर आप देख सकते हो यह green है ठीक है तो green हमें सा कहां पर चूड़ेगा जो basically output note होता है almost 90% जो हमारे green होता है वो हमारे output note पे रहता है या फिर हमारे procedure जहां यहां पर आपको बताया यह सारे के सारे हमारे output notes यहां पर रखते हैं जैसे हमें कुछ भी ले लू background भी अगर मैं ले लूँगा तो यहां पर भी इसका output note यहां पर रखा होगा ठीक है अगर यहां पर मैं basically background के जोगपे glass भी ले लू तो इसमें आपको output note हमारे green ही होगा तो जितने भी हमारे output notes होते हैं वो हमारे always green होंगे और वो green हमेसा हमारे material output के साथ ही यहां पर लगेंगे इसलिए मैंने आपको बोला था कि यह सारे procedure texture यहां आप देख सकते हो सब में output textures यहां पर होगा ही होगा ठीक है तो फिलाल मैं यहां principal PSDF को यहां पर ले आता हूं वाफिस करके यह हमारा principal PSDF ठीक है guys तो I hope आपको यह color का जो सरदर्दी है जो आपको समस्य होती कि कैसे काम करता है basically और यह किन चीजों के लिए use होता है यह basically इनी सब चीजों के लिए colors को आपको हमेसा कभी भी colors को लेके ठीक है अब मैं आपको दिखाता हूं कि आप कैसे बना सकते हूं यह इस type की checkers basically तो यहां पर क्या करूँगा दिखो जिससे मैं आपको पहली बताता है colors को मैं color के साथ जोड़ूँगा तो always यह connect हो जाएगा ठीक है यहां पर हम basically कोई भी color दे सकते for example यह मैंने white रख दिया और नीचे वाला मैं रख देता हूं यहां पर black तो कुछ इस तरीके से black and white हमारा checkerboard यहां पर बन चुका है यहां इसे के साथ इसके roughness में यहां से कम कर सकता हूं ठीक है कुछ इस तरीके से ताके थोड़ा checkers दिखें तो मैं यहां से scale बढ़ा दूगा उसके बाद मैं camera को select करूँगा और camera की property में जाके viewport display में जाके यहां पर मैं basically pass payout को enable करता हूं ताकि मैं अपना सिर camera view यहां पर देख पाऊं और यहां पर मैं camera को unlock करके इसको हलका सा मैं ऐसे किसका के यहां पर ले आता हूं that's it cool लग रहा है अब हम यहां पर create करने वाले basically का marble textures marble textures बहुत easy है create करना same चीज़ आप यहां से कर सकते हो आपको यहां से click करना है click करने के बाद यहां पर आपको principle bsdf का node आ जाएगा अब मैंने आपको एक चीज़ बोली थी कि यहां पर अगर आपको textures का नाम पता है तो आप तो शेक्लिश शिफ्टे करके वर्नो ही करके यहां पर सर्च करेंगे तो आप देखेंगे कोई भी textures आजाएगा या फिर हम वेब texture लेके आते तो देखो वेब texture यहां पर आ चोगा अगर आपको पता है तो आप search कर सकते हो अगर आपको नहीं पता तो आप ढूड भी सकते हो ठीक है जैसा कि मैंने आपको बोला था कि colors always color में input होगा और FSC हमेंसा इन सब values में यहां पर input होगा तो आपको इस टाइप का यहां पर देखो view यहां पर देखने को मिल रहा है तो आप गिजमो को हाइट करते हो तक यहां अच्छे से visible कर पाए और इसको भी हाइट करते तो ठीक है अब यहां पर basically क्या है मैंने आपको बोला था यह जो textures होते है यह हमारे normal textures नहीं होते हैं कि हाँ इनमें हमें UV की समझते होगी नहीं यह हमारे total procedural textures होते हैं यह object के according अपने आपको change कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर मैं जो scale की value है वो थोड़ा कम लेके आता हूँ मैं यहां पर 3 लेके आया कुछ इस तरीके से पर उसके बाद यहां पर distortion की value को थोड़ा increase करोंगा तो जैसे में distortion को increase करोंगा आप देख पा रहे होंगे यहां पर हमें कुछ इस type का effect करेंट होते हैं जैसे हमारे घरों में जो tiles होती है वो को इस तरीके से दिखती है ठीके अभी क्या effect तो अच्छा हो गया है पर अगर आपने कभी भी कोई marble देखा होगा तो वहां पर क्या होता है जो यह black dots होते हैं यह हमारे बहुत ज़्यादा sharp होते हैं ठीके पर यहां पर आप देखो कि बहुत ज़्यादा धुंदले से लग रहे हैं जैसे मैं इस color RAM को add करूंगा और यहां पर मैं जैसे इन दोनों के बीच में छोड़ूंगा तो यहां पर क्या होता है अगर यह converter इसके लिए work full होगा या फिर कामकाजी होगा तो तो तुरंट इसके साथ यह लग जाएगा देखो छोड़ते लग जाएगा तुरंट लग जैसे मैं आपसे बोला था कि color always colors पर लगेगा अब यहां पर आपनों का कॉशन होगा है कि यह यहां पर basically कैसे है तो FAC जो value होती नहीं से हम कहते है factor value और factor value हमारे image वाले node को भी accept कर लेती है ठीक है तो FAC मतलब यहां पर factor value होता जिनमें भी हमारी convertors होते हैं जिसमें भी हमारी minus minus की values होती है उसमें हमारी basically color या image लग जाता है जैसे कि अगर example दो कि आप यहां पर roughness के लिए भी roughness का map लगा सकते हो alpha के लिए alpha का map लगा सकते हो तो image यहां पर acceptable होती है ठीक है जैसे हमने यह लगाया तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि अगर मैं इसको यहां से चोटा कम कर रहा हूं तो आप देखने चीजी यहां पर शार्फ हो रही है पर तो जैसे यहां पर यहां पर smoothness भी है इसकी यह वाली यह हमारी little missing आरी है इस तरीके से तो इसको बचाने के लिए हम क्या करेंगे यहां पर basically हम एक और node add करेंगे और इसको थोड़ा सा अंदर को करेंगे कुछ इस तरीके से उसके बाद एक और करेंगे और इसको हम थोड़ा सा और अंदर को करेंगे कुछ इस तरीके से तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारी smoothness भी बच गई और यहाँ पर basically हमारा यह marvel का texture भी बन चुका है अब इसको थोड़ा सा और realism लाने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे इसकी तो roughness की value है उसको थोड़ा कम कर देंगे और यहाँ आप देखेंगे जैसी roughness की value कम होई हमारा यहाँ पर जो marvel है वो काफी जादा यहाँ पर सुन्दल लगने लग गया है वो काफी जादा cute लगने लग गया है आप यहाँ से देख सकते हैं चीजों को आप यहाँ से basically detailing और add कर सकते हो if you want और इसे के सांसे detail का scale भी कर सकते हो अगर आपको अपने हिसाफ से design सेट करना है तो ठीक है यह देखिए यह भी छीक लग रहा पर यह ज़्यादा अनीवल लग रहा है तो हम इसको तोड़ा कमी रखूंगा ठीक है यहाँ से उसको आप face off ही कर सकते हो यह बेसिकल एक तरीके साफ से उसको आप यहाँ पर रखता हूं तो इसको बेसिकल में बन पर रखता हूं अब यह ठीक लग रहा है तो इस तरीके से आप अपना पहला project कर सकते हो blender में आगे वे lessons यहाँ पर आप देख सकते हो name के साथ सारी में आपको detaily में सारे एक-एक node अच्छे से समझाने वाला हूं आप इससे देख सकते हैं कि कैसे हमारे यह काम करता है इससे के साथ कोछश चीज़े में आपको और यहाँ पर समझाने जा रहा हूं ताकि आपको चीज़े और अच्छे से समझ में आ जाएं जैसे कि आप हमेशा ध्यान रखना कि हमारा एक basically add-on होता है जिसे हम कहते है node-rangular add-on ठीक है ना अभी जो node-rangular add-on होता है ने आप लोगों के दिमाग में आता हो गई यह काम कैसे करता है देखो मैं आपको बहुत एजी तरीके साथ समझाने वाला हूँ कि node-rangular add-on हो कैसे काम करता है ठीक है वो भी आपको जानना यहां पर बहुत जादा जरूरी है ठीक है अगर आपने अपना पहला फुजक बना लिए तो आगे वाले फुजक में आपको nodes लगाने पड़ेंगे Q add कर दे रहा हूँ समझाने के रहे मैंने आपके Q add किया and Q add करने के बाद मैंने यहां पर एक नया material बनाया नया material बनाने के बाद मैंने यहां पर शिफ्ट ए करके वह नोई texture यहां पर मैंने डाल दिया टीक है? अब देखो हर बार क्या होता है कि हमें कोई भी अगर material चक करना है भॉछा यह material हमारा किएसा दिख रहा है तो हमें क्या करना पड़ता है कि color को color से जोड़ेंगे यह एक यह तो मैं अभी यह थिक है अभी हूं ठीक है पहले इसको लगा के देखते हो तो वह बहुत ज़र time taking process होता है तो आप एक second में किसी भी note का preview ले सकते हैं आपको just press करना है control shift और left click जैसे अब left click करेंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे फिर से click करेंगे तो तो किसी का बी प्रिवीव यहाँ पर ले सकते हैं इसे के साथ साथ अगर आपको वापीछ जोड़ना है तो आपको जिस principle BSDF जोड़नेगे तो आप यहाँ पर जोड़ लेंगे यहाँ बहुत important चीज यह भी है कि अगर आप Ctrl, Shift & Click करके क्लिक करते हो और आपका Preview नहीं दिखता जैसे मेरा Preview दिख रहा है तो इसका मतलब यही कि आपका वो जो Add-on है यहाँ पे वो Enable नहीं है उसके लिए आप क्या करेंगे Edit पर जाएंगे, Preference पर जाएंगे और यहाँ पे आप लिखेंगे, Add-on section में जाके यहाँ पे आप लिखेंगे, Node-rangular और जैसी हमें आपे Node-rangular लिखेंगे तो आपको यह Add-on मिल जाएगा, आपको Just यहाँ से Enable कर लेना है उसके बाद जितनी भी shortcut keys में यहाँ पे आपको सारी यहाँ पे use होते वे दिख जाएंगे ठीक है, फिलाल के लिए मुझे यह ठीक लग रहा है मैं इसको इसके साथ जोड देता हूं कुछ इस तरीके से, अभी फिलाल के लिए ठीक है अब यहाँ पे एक बहुत common shortcut की है वह है हमारी basically Ctrl-T, Ctrl-T Ctrl-T, Ctrl-Shift-T यह दो टाइप के यहाँ पे basically हमारी shortcut keys हैं और इनमें लोग बहुत ज़्यादा confused रहते हैं तो जब आप किसी भी object का Ctrl-T करते हो तो उसमें आप basically उसका mapping node लगा लेते हो, अब आप बोलोगे mapping node क्या चीज है भाई, मैं mapping node कैसे समझू, यह mapping node तो बहुत complicated लग रहा है, इन सब का मतलब क्या होता है इन सब का मतलब आपको मैं आज इस video में completely बता दूँगा आप इसमें से सारे options के मतलब perfectly जान जाएंगे कि कैसे हमारा basically यह सारा चीज काम करता है ठीक है नहीं, बट पहले हम समझते ctrl T और ctrl shift T में क्या फरक है ctrl T से आप किसी भी basically object का यहां पर क्या कर सकते हो, basically mapping node खोल सकते हो, यहां पर एक trick है और यहां पर जो trick है वो क्या है कि अगर आप किसी भी procedural texture पे control T करते हो जैसे मैं इसको duplicate कर रहा हूँ अगर आप किसी procedural texture पे control T करते हैं तो हमें को सिव texture coordinate और mapping node मिलता है अगर आप किसी shader को duplicate करके अगर आप किसी shader पे control T करते हो तो यहां पर आपको क्या करेगा कि अगर आप धिहां से देखोगे मैं इसको तोड़ा move करता हूँ इमेज टेक्चर लगा हूआ आया पट इसमें image texture लगा हूआ क्यों नहीं है तो यहां पे सबसे वड़ा trick यह ही है चुम आपको शूर्यू से सम्जाँ रहा हूँ तो मतलब blender confirm है कि इसमें कोई image वाला काम हो हीए इसमें आप कोई भी image लगाओगे तो image अच्छे से काम करेगी नहीं क्योंकि यहाँ पर vector है और बाके सब चीजे हैं इन सब चीजों में image का तो कोई काम ही नहीं है तो वह पहले से समझ जाता है कि हाँ यह procedure texture है इसमें image की जरुवत ही नहीं है पर जब हम पकड़ते हैं किसी भी shader को तो उसमें base color में image भी लगा सकते हैं जो कि आप लोग को पता है कि हम यहाँ पर image भी लगा सकते हैं तो blender वहाँ पर शौन नहीं होता कि आप image लगाएंगे या फिर नहीं लगाएंगे उस कारण वर्स से वो क्या करता है यहाँ पर image भी आपको extra add करके देता है कभी-कभी ऐसा होता कि आपको image की जरुवत होती नहीं आप इसको directly यहाँ से connect करते हो इमेज वाले को यहाँ से आप delete कर देते हो पर blender को नहीं पता कि आप इस पर image लगाओगे या नहीं लगाओगे जैसे कि for example मैं यहाँ पर कुछ और ले लेता हूँ जैसे कि हम यह पर आ जाते है एक textures में ही हम ले आते हैं एक web textures यह हमारा procedure texture हो गया और इसे कि साथ साथ अगर हम यहाँ पर कोई-भी converter या फिर कोई-भी for example मां convertory ले ले लेता हूँ Color ramp ले लेता हूँ और तब वो लेगा, नहीं, फर्स्ट वाले में ही आपका यलो डोट होने चाहिए, तभी ब्लेंडर आपका बेसिकली इमेज टेक्शर लेकर आगा, अधरवाइज अगर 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 आपको सी मैपिंग और टेक्शर कॉडिनेट लेगा, यहां पर इसका फर्स्ट यहां पर यहां पर आपका रहे हूँ, जासे कि हमने आपे ले लिया और यहां आपर टेक्शर Azal Mir E compartil अख्यों, लेकराण भी एकराण फ्यूम्ट मैंको अभाण पस दोनेदा है, तो यहां पर मैंल हो होगा, आप दोने यह दोने ए wierण भी टेक्शर मान हो मैं मे यहां लेक और आख ती दिन्टार का है're रुखको की वेक्टरी डॉट ए, मनलेफ की व्यक्टरी डॉट Tamara मानलब की व्यक्टरी दॉटार मिलेंडर सब्लीय को पता है की व्यक्टरी कि बहुत்कि छोर curator क्योंकि वः पूरा ही हमारा कैसे होता है पूरा ही earthquake होता है फोरा ही रहूं कि वह image texture लगाएगा because blender को नहीं पता होता कि वह आप यहाप image add करोगे या फिर नहीं करोगे तो हमेशा keep in mind कभी-कभी आप लोग confused रहते हैं कि यार इसमें तो image texture आता है इसमें image texture क्यों नहीं आता तो because of that यहापे image texture नहीं आता तो यह हमेशा आपको अपने mind में रखना है ठीक है guys तो यहापे मैं सब को delete कर देता हूँ आपको control T का concept समझ मा आ गया अब मैं आपको बताता हूँ control shift T क्या काम करता है मैं मैं ढाल क्या क्या क्यम कि अपने yang पताएं किसी आपमें देख़ों यहां पर भी मैंपिक्ट रारा है पर Ctrl T करता हूं तो आपको इमेज यहां पर क्या जो नोड है वो लगा कर देगा आपसे बूल को ओपन करो इमेज खोलो अपनी हो यहां पर डाल दो ठीक है बट अगर मैं यहां पर Ctrl Shift T करता हूं तो Blender हम से बोलता है आप इमेज पहले से कर लो कौन से इमेज लगानी है आप इमेज को सिलक कर लो गए उसके बाद आप क्लिक करो गे तो हम आपको इसłemे texture भी लगा के देंगे ठीक है बड़ यहां पे एक वफसे बला point है कि यहां पे आपका वो image ऐसे नहीं आएगा कि आपको इभी image कलिक करोगा आपका image आजाएगा वो आपका image या तो आपको जो basically object है जिस object में आप image डालना चाहते हो उसका UV unwrapped होना जी या फिर वो पूरा कैसा होना जी 1 is to 1 मतलब की seamless texture होना जी पर आपको अगर मैं बता दू Ctrl Shift T प्रस करेंगे तो यहां पे वो आपसे बोलता है कि आपको कौन से image चाहिए वो image भी आप से लग करो तब जाके यहां पे मैपिंग note के साथ image भी उसमें add करके दूँगा तो यह basically different है Ctrl T में और Ctrl Shift T में तो I hope आप अच्छे से इसको समझ गए होंगे अब मैं आपको समझाता हूँ कुछ और भी trick वाली चीज़ जो कि आपको लिए बहुत ज़्यादा useful होने वाली है और guys इस वीडियो का पूरा देखें अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो इस वीडियो का लाइक करेंगा मैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगा और इसकी बागी सारी वीडियो हमारी वेबसाइट पर आपको अवेलेवल मिल जाएंगी आपको बेसिकली को परचेस करने से पहले यह कोड लगाना है a'deg20 तो अभी जाएं और अगर आपको नहीं पता कैसे काने था है तो आप मेरा यह वाला विडियो ज़रूर देख़ेगा जब आप बेसिкіली कोज परचेस कर्यों नई तो आप मेरे को इस नमबर पर call करें अगर आपको कोई भी समस्य आती है और यहाँ पर सबसे बेस्पाद है कि अगर आप इस course को भी लेते हैं तो अभी हमने recently start करें जैसी ही आप course लेंगे तो आपको 15 मिनिट का वीडियो यहाँ पर एक session मिलेगा वो भी आपके optional है आपको लेना है या नई लेना वो आपके ओपर यहाँ पर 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 प्रवाइड है ठीक है guys तो चलिए आप शूरू करते हैं आगा का वीडियो तो इसके आगे की chapter basically हमारे सारी website पर आपको available मिलेंगे और वे उस website का एक और फाइद आपको बदा रहो अगर आप उस course में इन्रोल करते हैं तो one time आपको purchase करना है आपको lifetime आप उसके access मिलेगी अपी तक उसमें बहुत सरे chapters हमने डाल दी है आप जाके एक वर website विजिट कर सकते हैं और जादे information के लिए मुझे personal call या फिर what's up कर सकते है thank you all right guys तो चलिए अब हम बात करते हैं कि यह जो texture coordinate है और जो mapping node है यह basically है क्या चीज़ ठीक है काफे लोग बस बोलते हैं कि हाँ texture coordinate लगा दिया mapping लगा दिया आखे इनका use क्या है यह options हमारे किस काम आते हैं चलिए इन सब options के बारे में यहां तक आपका पूरा पूरा बात करूँगा ठीक है चलिए शुड़ बिपने तो सबसे पहले यहां बात करते हैं generated का generated क्या होता है कि जब आप blender में कोई भी एक नया object add करते हो तो by default वो जैसे generate होता है ठीक है न वैसे ही हमारी चीज़ें यहां पर basically काम करती है ठीक है तो उसके लिए क्या यह generated object है मतलब कि इसमें अगर आप कोई भी changes करते हो for example आप इसको scale करते हो तो इसमें आपका texture perfectly scale हो जाएगा कोई दिककत ने कहीं भी stretchness नहीं आएगी detail डालेओ detail आजागी perfectly roughness डालेओ अच्छे roughness आजागी कोई भी यहां पर समस्से यहां पर create नहीं होगी ठीक है आप इसको scale कर सक trick है trick कैसी है दिको normal पर अभी आऊंगा पहले मैं आपको इन दोनों को एक साह समझागा को दोने हमाले बहुत useful है तोने आपस में बहुत जुड़े होए जो generate होता हमारा वो हमारा as it is a object होता है ठीक है उसमें क्या होगा कि जो हमारा object है अभी आप size देखोगे item section में जाके व हमारा texture का size थोड़ा बड़ा हो गया अब यहां पर आपका question होगा यारी बड़ा कैसे हो गया मतला generate भी होई है UV भी होई है तो अब यहां पर जो समझने वाली बात यह है कि जो हमारा basically UV है अभी इसके जो UV है by default UV इसके खुले रहते हैं आप और दिखाता हूं यहां पर अग according यहां पर क्या हो रहा है चीजे scale हो रही है देखो ठीक है तो आपको always जान दखना है कि अगर मालो मैं इसको ऐसे stretch करता हूं देखो मैं इसको select करता हूं और इसको scale करता हूं तो देखो गया अब यह stretch हो रहा है क्यों क्योंकि यह UV के according चल रहा है ध्यान से दिखेगा अभी हमारा यह UV के according चल रहा है देख रहे है बट अगर इसी के साथ अगर मैं generate में हूं यहां पर basically और अगर मैं इसको यहां पर scale करता हूं यह आप देखिए ठीक है कैसे भी scale करता हूं तो देखो वो उसका UV खरामला वो stretch नहीं हो रहा है देखो वो बस नया बंते जले जा रहा ह बंते चले हैं अगर मैं G, S और X कर रहा हूं या Y कर रहा हूं तो नहीं बंते चले हैं क्योंकि यह generate है ठीक है बड़ इसी के साथ अगर मैं UV से कर रहा हूं इसको तो आप देखेंगे यह scale हो जा रहा है क्यूं क्यूंकि UV हमारे limited है और वह उस UV से अगर मैं ज्यादा scale हो रह रहा हूं, इक्स्टूड कर रहा हूं, तो जैसे जैसे मैं इसको जनरेट करूँगा, जैसे ही अबजेक गोमेगा वह वैसा है इसको जनरेट कर देगा, उसमें कोई आएगी ही नहीं, ठीक है पर UV वाले section में ऐसा नहीं है, अगर आप UV वाले में करके यह चीज़ करते हैं, मैं आपको दिखाता हूं, अगर आप UV में ऐसा चीज़ करते हैं, मैं ऐसे बे एक जमपल दिखाता हूं, यह देखो, तो वह जो को stretch होना स्टार्ट हो जायगा, अब यहां पर confusion एक और आ गया है कि generate समझ में आ गया, uv समझ में आ गया फिर यह object क्या है, जैसे से आप object को generate करते जाएंगे वैसे वैसे वो texture अपनी shape लेते चले जाएगा पर object में क्या है कि जो हमारा object है उसकी अपनी scale value है, उसका अपना एक parameter है तो जैसे में इसको object में करूँगा, तो चीजे कुछ और change हो चाहेंगे अब जनरेट और object अभी इसमें फिर से फरक आया अब आप यहां पर confused कि यह फरक कैसे आया देखो, object का अपना एक diameter है, देखो, dimension है उसकी, देखो, क्या है 2 by 2 by 2, ठीक है, तो यह object जितना छोटा होगा, ठीक है, उसके बाद apply scale करेंगे तो texture देखो, वैसी change हो रहा है, ctrl z करो, apply scale, texture वैसी change हो रहा है जैसे में इसको फिर 2 by 2 by 2 करूँगा, 2 by 2, ठीक है, और उसके फिर apply scale करूँगा, फिर texture change हो रहा है तो यहां पर क्या है कि जो object की जो shape है, जो object mode में, ध्यान लखना, जो object mode में उसकी जो shape है, उसके dimension की according यहां पर जो हमारे texture है basically, वो distribute होता है इसको आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है, तो आप कभी भी generate, UV और object में confuse मत होना, ठीक है, तो object में सील क्या है, उसका size क्या है, अगर माल लो मैं इसको यह करके scale करता हूँ, stress तो यह इसमें भी हो रहा है, पर अगर मैं control A करके apply कर दूँगा यहां पर, जैसी म blender हमेसा 0 to 1 की value पर काम करता है, जिसे हम कहते है, binary values, ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते है, 1 is to 1 is to 1 होता है, तो यहां पर ठीक रहती है, तो यहां पर control Z करूँगा, 1 is to 1 is to 1 में perfect चीज़े है, पर जैसी में scale कर देता हूँ, तो blender को लगता है, नहीं भाई यह 1 is to 1 तो रह चोड़ाता, वो ठीक हो जाएगा, पर आप में से कई लोग के mind में, यहां पर एक चीज़ और आ रही होगी, कि यह चीज़ तो हम UV में भी कर सकते, तो UV में ऐसा नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि वो UV-based हो जितने उसके unwraps हैं, उतने पर बेस काम करेगा, वो अगर आपको नहीं होता है, यह कि मैं करके दिखाता हूँ, यह है, महलो मैं इसको scale किया, ठीक है, इसको मैं यहां पर scale किया, stretch होगा, control A, apply scale, जी नहीं, कुछ नहीं होगा, even कई लोग के दिमाग में यह होगा, कि अगर मैं इसके edit mode में जाके सको scale तो साइध हमारी चीज ऐसी नहीं होगी, जी नहीं, यह तब भी stretch होगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, क्यों, क्योंकि वो UV-based है यह हमारा object-based है, यह हमारा basically generate है, जैसे यह object generate होगा, वैसे वैसे चीज़े हमारी यहां पर create होना, start होगी, तो यह जो 3 object हैं यहां पर, बैसके और हमारी चैनल को subscribe भी करना, और इस वीडियो पर comment भी जरूर करना, ठीक है guys, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करते हैं, यहां पर basically हमारा next, यह हमारी बचा होगा था normals, अभी normals कैसे काम करते हैं, तो पहले आपको थोड़ा normals की history बताता हो, normals हमारे काम कैसे क अब इससे हम कैसे देख सकते हैं, दो कि आपको मैं दिखाता हूँ, मैं इसके edit mode में जाता हूँ, यह ही press करता हूँ, यहां पर मैं जाऊँगा, इस वाले section में, यहां पर normal को enable को, थोड़ा इनका size भी बढ़ा देता हूँ, तो देखो, जहां जहां हमारे यह normal direct कर रहे हैं, और जिससे आप से direction होती ही, वही उसके normal होते हैं, मैं edit mode से बाहर आगया हूँ, और मैं material TV में आता हूँ, अब मैं यहां पर basically generate से जाता हूँ, directly normal पे switch कर गए, जैसी में normal से switch करता हूँ, देखना क्या changes होगे, अब यहां पर क्या हुआ हूआ, कि उतनी सारी colors आ रहे थे, वह अब ही देखोगे, आप multiple color हो जाएंगे, क्यों, क्योंकि यहां पर अभी edit mode में जाओगे, तो सिफ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और, तो यहां पर basically 6 faces हैं, इसलिए यहां पर यह सिफ 6 ही color आपका दिखाए, तो जहां को हमारे normal की directions होती हैं, वहीं पर हमारे textures हैं, और जो face हमारे, जिस normal की तरफ direction कर रहा होता है, उसी face में basically वो texture हमको यहां पर दिखता है, और उतने area में सिर्फ एक ही block उसका देखेगा, इसलिए हम normal की texture को always avoid करते हैं, All right guys, I hope आपको यह सारे समझ में आ गए होंगे, जिसे generate कैसे काम करते हैं, बाकी जीसे कैसे काम करते हैं, फिलाल मैं यहां से जाके normals को बंद कर देता हूं, अब यहां पर मैं basically क्या करने वाला हूं, next आपको दिखाने वाला हूं, आपके लिए बहुत useful है, जहां से देखना गाईज, देखो, जैसी मैं इसको object को select है मैं already, जैसी मैं camera पर ऐसा लगाऊंगा, तो जहां हमारा camera है, वहीं पर या जहां हमारा camera देखेगा, से वहीं पर ह हमारी चीजे basically क्या होंगी, यहां पर हमको दिखना शुरू होंगी, for example, मैं यहां पर इस वाले view को 3D view बनाता हूं, यह मेरा camera है, जैसी मैं camera को move करूंगा, हमारा texture भी वैसे वैसे ही यहां पर move होगा, देखिए, जैसे मैं camera move कर रहा हूं, वैसे वैसे हमारा texture यहां पर change हो आप यहां पर देख सकते हैं, यह देखिए, जहां मैं उसको आखे कर रहा हूं, पीछे कर रहा हूं, जहां जहां हमारा camera जा रहा है, वहां हमारा texture इसको follow कर रहा है, यह basically कह सकते हो, कि वैसे ही इसमें basically mapping दिख रही है, अपने आप वो चीजें वाँ पर map हो रही है, और यह लोग कई बार, ऐसे satisfy animations होते हैं, उनको बनाने के लिए भी use करते हैं लोग, कि जैसे कि हमारा camera कैसे move कर रहा है, और कई लोग सुसते हैं, camera भी move कर रहा है, वो भी कैसे animate कर रहा है, कैसे ही नोने कर दिया होगा, वो लोग क्या करते हैं, उस texture के coordinate को camera पे set कर देते हैं, तो camera भ हमारा basically camera को follow करता है, यह देखिए, all right, तो I hope आप अच्छे समझ गेंगें यह वाला option भी, अब यहां पर basically एक चीज मा आपको और बता दू, यह हमारा तब भी काम आता है, जब हम camera tracking करते हैं, यह camera tracking क्या होता है, कि जहां-जहां हमारे scene में camera देख रहा होता है, सिर्फ वही कोई हमें texture देखे, तो यह हम उसके लिए भी use करते हैं, इससे हमारा scene बहुत light रहता है, हमें पूरा environment यहां पर बनाने की ज़रूद नहीं बढ़ती है, अगर हमारा camera fix है, कि इतना ही angle में गुर्मे का, तो हमको उतना ही area में texture देखेंगे, यह भी एक बहुत अची चीज है, अब यहां पर बात करते है, next option जो हमारा basically window, तो window basically क्या होता है, जैसे मिसको window को लगाऊंगा, इस तरीके से, तो जिस भी view में आप हैं, जैसे इस view में आप हैं, तो आपका texture देखेंगे, तो जिस भी window में आप हैं, जैसे अगर आप front window में हैं, तो यह front के तरह आ आ रहा है, तो आपका texture आपका, तो बहुत देखेंगे, तो जैसे view में आप देख रहें, जैसे window में आप हैं, जैस तरीके से आप देख रहें, उस तरीके से हमारा यह काम करते है, अब हमारा last आता है, वो आता है, हमारा basically reflection, तो reflection कैसे काम करता है, उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहा नहीं है, ओके, यह वाला texture, तो आप यह वाला texture है, यह वाला, ठीक है, अभी दो को window चल रहा है, तो window में तो कुछ इस type को देख रहा है, अब मैं आपको last दिखाता हूँ, जो हमारा reflection, यह reflection कैसे काम करता है, जैसे मैंने vector पर लगाया, तो ऐसा लगता है, जैसे आप सीसे मे इसे काम करता हूँ, यह कभी-कभी illusion चीज़े create करने के लिए बहुत काम आता है, यह आप देख सकते है, all right guys, तो I hope मैंने आपको अच्छे से यह सारी चीज़े समझा दिये, यहाँ पर जो basically 2 option बचे, इनको मैं आपको next lesson में बताऊँ कि कैसे आप इसको use कर सकते हैं, and next chapter में इसे समझा दिया हुगा, कैसे हमारा texture coordinate, कैसे हमारा texture node, हमारा node mapping, कौन से color किसे काम करते हैं, इस सारा मैंने आपको अच्छे से समझा दिया हूँ, तो I hope guys, आपको इस वीडियो से बहुत कुछा सीखने को मिला हूँ, अगर आपको सीखने को मिला हूँ, तो इस वीडियो को लाइक कीजेगा, मेंचे को सबस्क्राइब कीजेगा, और जादा से जादा जादा इस वीडियो को लोग के साथ शेयर करेगा, और अभी तक आपने लिया हमारा blender basic to advance को, तो जाएए guys, ऐसे interesting and बहुत noticeful content वहाँ पे हम बनाते हैं, आपको देते हैं, विकॉस अगर हम आपसे इस इसका पैसा ले रहे हैं, वो भी बहुत reasonable price में, 2000-2000 आपके लिए कुछ नहीं है, one time purchase करना है, उसके बाद उसको lifetime आपको access मिलेगी, और ऐसा ही quality content वहाँ पे आपको अच्छे से मिल रहा है, जिन लोगों ने खरीदा है, उन लोगों के reviews अच्छे हैं, मेरे को whatsapp करके बोल और 2500 से भी कम price में आपको मिलना उसे 2399 में, तो जाएं और purchase करते समय, आप ये code लगाना भोले, dg20, so guys मिलते हैं in next lesson में, तब तक अपना ध्यान रखिए, bye bye, take care, stay home guys, and love you all.